आज ही सवेरे शर्मा जी से बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि ढंग कहने का ऐसा नहीं हो सकता कि जो सर्वसमावेशक हो। मैंने कहा कि बिल्कुल नहीं, इसमें तो लोगों को छेड़ने ही बैठते हैं हम लोग। कोई चीज ऐसी कंट्रोवर्सी जैसी बोल देंगे और आपको वो पचेगा नहीं, फिर आप वक्ता को पकड़ोगे। क्यों पकड़ोगे? बोले वो तभी पकड़ोगे, नहीं तो प्रायः तो लोग श्रद्धा से ऐसे ही मुंडी हिलाते हुए katha सुनते हैं, उनको कोई सवाल ही नहीं होता। सवाल नहीं होता है ये देख करके वक्ता निराश होता है। फिर सुने, सवाल नहीं हो तो वक्ता निराश होते हैं, क्योंकि कई जगह पर वो इस तरह से बातों को छेड़ते हैं कि किसी न किसी को, क्योंकि Krishna प्रश्न ये साथ में ही रहते हैं। भगवान की बातें सुनोगे तो उसमें प्रश्न होना ही चाहिए। और जो वक्ता, जो श्रोता जितनी सावधानी से सुनता है वो उतना अच्छे से प्रश्नों को वो उसको सवाल होते हैं, होने ही चाहिए। सवाल हो इसी तरह से katha कहनी चाहिए। हाँ जी, क्योंकि सामने वाले में जब जिज्ञासा की आग पैदा होगी तो वही तो है संदीपन, वही संदीपन है जले, और वही जो ऐसा कराते हैं वही तो है सांदीपनी। श्रोता की मन में जिज्ञासा की आग प्रकट हो, उसके बाद वक्ता जब pravachan करे और उसके वो pravachan के रूपी वो समाधान की आहुति डाली जाए, तो जिज्ञासा में समाधान की आहुति, यही है ज्ञान यज्ञ। श्रीमद्भागवत ज्ञान यज्ञ कहा जाता है। ज्ञान यज्ञ का अर्थ ही यही है, जिज्ञासा की आग में गुरुजनों द्वारा समाधि की, समाधान की आहुति दी जाए, तभी ज्ञान यज्ञ संपन्न होता है। तो कहा ही इस तरह जाना चाहिए, जो लिखा है उसी को पढ़ना है, और उसमें सारी ऐसी चीजें हैं जो हमको कुछ न कुछ सवाल पैदा कराती हैं। अभी मैं ये katha के लिए आ रहा था तभी कोई बुजुर्ग मुझे मिले, एक सवाल है। मैंने कहा बाद में प्रभु, अब तो महाराज जी भी पहुंच गए हैं तो मुझे भी पहुंचना, उनसे पहले ही आ जाना चाहिए था, लेकिन थोड़ा दस कदम पीछे रहा। ये वही वो मिले वो गरुड़ मार्ग में मोही, कही बात ही समझाऊं तो ही ऐसी बात हो गई आज। रास्ते में कोई मिले और फिर वो पूछे कि महाराज जी प्रश्न है तो क्या करे। फिर वो सज्जन यदि अभी यहां बैठ रहे हो तो इसके बाद फिर मुझे पकड़ना, क्योंकि मैं इसलिए हूं। हम लोग वो लड्डुआ पेड़ा खा के सो जाने के लिए नहीं आते। जो भी कहा है उसकी मेरी जिम्मेवारी है, और जो मैंने कहा है उसमें से आपको जो भी समझ में नहीं आया हो पूछना ही चाहिए, पूछना ही चाहिए, पूछना ही चाहिए। और दूसरी साथ साथ ये भी सुन लो, मैं इतना जोर से इसलिए बोल सकता हूं, मैं एक तो गुरु परंपरा, गुरुजनों की कृपा है, आप पूछेंगे हो सकता है मुझे कुछ जवाब देना आ जाए, और नहीं आए तो नहीं आए, इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। <laughs> ये हरियाणा है, <laughs> नहीं आए तो नहीं आए, मैं कह दूंगा मुझे नहीं पता है, इतना ही, इसमें ज्यादा का वो गम, गंभीर हो जाने की जरूरत नहीं है। आ जाए, आएगा तो बताऊंगा, नहीं आए तो जय श्री Krishna, दो रोटी तुम ज्यादा खाना, दो रोटी मैं भी ज्यादा खा लूंगा।
इसमें तो प्यार से है ना, कन्हैया मुस्कुरा रहा है तो अपने भी क्यों नहीं मुस्कुराएगा? आएगा तो कहूंगा, नहीं आए तो समझ गए बस। <laughs> और क्या करें। बाप बैठा हो जिसका पास में, वो बच्चा ऐसे ही नाचते खेलते गाते हुए ही katha करेगा, आनंद में रहेंगे। संदीपन हो मेरे प्रभु, बड़ा जरूरी है। जिज्ञासा की आग पैदा हो, बड़ा जरूरी है। इसलिए कभी कभी कथाओं में, विदेशों में ज्यादा, अपने भारत में तो इतना नहीं होता, कोई कोई जगह ही होता है, नहीं तो क्वेश्चन आंसर सेशन रखते हैं, स्पेशली प्रश्न जवाब होते हैं। वक्ता katha के अल, अलग समय में भी वो समय देता है, श्रोता लोग सामने आकर के बैठते हैं और फिर सवाल। तो वो जब भी क्वेश्चन आंसर सेशन का आयोजन करते हैं तो उनको एक बात मैं हमेशा कहता हूं कि सवाल हो तो पूछना, उठाना मत कि इस क्वेश्चन आंसर सेशन है तो सवाल उठाने चाहिए, ऐसा नहीं, हो तो पूछना। और प्रायः नहीं होते हैं। हमको कोई जो चल रहा है हमको ठीक लगता है, इसलिए तो जो चल रहा था हम सत्तर साल से चला ही रहे थे, अब जाके कुछ अच्छे दिन आए हैं, नहीं तो यही था। हम लोग चलाने वाले लोग हैं, खूब चला लेते हैं, <laughs> सवाल ही नहीं करते। ज्यादा से ज्यादा क्या करते हैं, हाथ में वो मोमबत्तियां लेके निकलते हैं, फिर वो एक जगह हुआ दूसरी जगह फिर होता है, बाकी एक ही जगह अच्छे से लटका दिए जाएं <laughs> तो सब शांति। भारत डंडे से ही मानने वाला देश है, आप मानो कि नहीं मानो, ये समझाने से मानने वाला देश है ही नहीं। कितनी सूचनाएं लिखी होती हैं, आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं, यहां थूकना मना है, वहीं थूकते हैं। फिर क्या करना पड़ता है, बोले वहां भगवान की टाइल्स लगा दो, डर के मारे सारे सीधे चलते हैं। हमको अपने को इन चीजों को मानना ही नहीं है, संदीपन होता ही नहीं है। इसलिए तो कोई भी ऐरा गहरा आकर के कुछ भी सुना जाए हम लोग सुन लेते हैं, फर्क करना हमको आता नहीं। इसलिए संतों के चरणों में बैठना होता है कि वे हमको दिखाते हैं कि देखो क्या चीज है। अरे भाई गंगा जल भी हो तब भी किस पात्र में पीना उसका ध्यान देना चाहिए। आप बिना पानी के मर रहे हैं, गजब की प्यास लगी है, उस समय कोई आदमी आकर के आपको दे थमा दे कुछ चीज और कहे कि ले लो गंगा जल है। अब सीधे साधे पानी से भी प्यास बुझ जाने वाली थी और आपको कोई गंगा जल दे दे तो आप कितने प्रसन्न होंगे। बहुत बड़ी बात है, गंगा जल मिल गया। लेकिन आप देखते हैं तो थोड़ा पात्र विचित्र लगता है। आप उसको पूछते हैं किसमें भरकर लाए हो, और वो कहे कि कुछ नहीं मिला तो मरे हुए कुत्ते की खोपड़ी पड़ी थी उसी में भर के लाया हूं, पी लो तुम मर जाओगे। अब बताओ मर जाओगे लेकिन उसमें पियोगे?
पात्र भी तो देखना चाहिए कि किस, गंगा जल उत्तम है लेकिन फिर कहां से पीवें, किस पात्र से पीवें, ये भी देखना चाहिए। फर्क समझ में आना चाहिए, संदीपन होना चाहिए। हम लोग केवल ये बड़े सिंहासनों पर बैठने के लिए और केवल उपदेश के लिए नहीं आते हैं। हम लोगों को परेशान करना चाहिए आप लोगों को, जो भी समझ में, मतलब फिर से वही बात दोहरा दूं, सवाल हो तो पूछना चाहिए, नहीं हो तो उठाना नहीं चाहिए, लेकिन हो तो जरूर। कोई जिज्ञासा हो तो ऐसे लगे कि इन चरणों में रखने से कुछ ज्ञान होगा, यहां पर रखने से कुछ समाधान होगा, तो जरूर रखना चाहिए। मेरे प्रभु, जिन पर भी गुरु कृपा है, शास्त्र कृपा है, आत्म कृपा है, स्वाध्याय कृपा है, ये जिज्ञासा को सुनकर के प्रसन्न होते हैं, परेशान नहीं होते। कोई जानने को तैयार है तो फिर वो उसके लिए तैयार होते हैं, चाहे कितनी थकान हो, चाहे कुछ हो। कोई परमात्मा के नजदीक जाने को तैयार हुआ है, क्यों ना सुनाएंगे उसको, क्यों ना समाधान देंगे उसको। जिज्ञासा की आग देख करके वक्ता प्रसन्न होते हैं। संदीपन हुआ हो तो समाधान भगवान ही ले देते हैं। इसलिए तो मेरे गुरुदेव भगवान कहते हैं, किसी को गुरु मत बनाओ, तुम अच्छे और सच्चे शिष्य बनो। तुम्हारे बनाने से वो गुरु नहीं है, वे अपनी महिमा में गुरु ही हैं। तुम अच्छे सच्चे शिष्य बनो।